नमश्कार, उनकी कलम मेरी आवाज में आप सभी का स्वागत है, बड़ों को प्रणाम और छोटों को बहुत सा प्याद, चलिए सुनते हैं कहानी पिता, जिसे लिखा है मालती जोशी जी ने पिता नहीं रहे, बाबा, बाबुजी, डैड़ी, पापा, कुछ भी नहीं, जब भी जिक्र हुआ है, सिर्फ पिता ही कहा गया है, पिता जी भी नहीं, शायद उतने सम्मान के भी वे अधिकारी नहीं थे, नानी तो हमेशा बाप ही कहती रहें सुमी का बाब, उस घर का सबसे चर्चित और तिरस्कृत मुहावरा था, तो पिता नहीं रहे, उनकी मृत्यू का समाचार ऐसे समयाया, जब हम लोग उनके अस्तित्तों को करीब-करीब भूल ही चुके थे ना चाहते हुए भी मेरे शान्त जीवन सागर में कुछ तरंगे, कुछ हिलोरे आ गई, मैं बेवजह उधास हो गई, यो उधास होने के लिए पिता की मृत्यू एक खासी वजह थी, पर उस तरह का रिष्टा तो हम लोगों के बीच कभी रहा ही नहीं मुझे तो उनकी शकल तक याद नहीं, फिर भी मन उदास हो गया, शायद इसलिए कि इस दुखत समाचार को मन उनकी आंतरिक्ता के साथ ग्रहन नहीं कर पा रहा, जो कि एक बेटी के लिए जायज है मैं अन्य मनस्क सी हो रही थी, और डर भी रही थी, कि अगर शाम तक मेरा मोट ठीक नहीं हुआ, तो साहा बहादूर घर आते ही शुरू हो जायेंगे परिशान सी लग रही हो, क्या बात है? कुछ भी तो नहीं, मम्मी वगेरा सब ठीक तो है न? अभी इतवार को ही तो दीदी का फोन आया था, फिर क्या बात है? चहरा इतना उत्र हुआ क्यूं है? कुछ नहीं, बस ठक गई हूँ, आजकल जल्दी छगदाती हूँ, चलो, चेक अप करवा लेते हैं नहीं, अभी उतनी नौबत नहीं आई है, मैं तंग आकर कहती हूँ, तब जाकर यह जिरह बंद होती है, गुस्सा आता है कि जरा सी बात भी इनकी नजरों से नहीं छिपती, कई बात तो चिड़ कर कह देती हूँ, क्या मुसीबत है? इस घर में कोई मन भर कर उदास भी नह हो सकता, उदास होने पर पाबंदी नहीं है, डालिंग, यह मुझे अपने पास खीच कर कहते हैं, I just want to share it, and I want to enjoy it all by myself, वह हस देते हैं, एकदम स्वक्ष निर्मल हसी, और हसने की तो बात है ही, उदासे भी कोई enjoy करने की चीज़ है, उन्हीं दुख होता है, हैरत होती है, कि सुख के इस अथाह सागर में भी मैं दुख के कड कहां से बीन लेती हूँ, इसलिए सुरू हो जाते हैं, मम्मी की याद आ रही है, शुभम का रिजल्ट आया है, शगुन ने दिन भर बहुत परेशान किया, मतलब यह कि उदास हो तो कारण बताओ, इस कारण बताओ नोटि होना भी भार लगने लगता है, और मम्मी को हमेशा यह सिकायत रही कि उनके पती के पास समवेदना नाम को भी नहीं थी, हद दरजे का आत्म केंदरित व्यक्ति था वह, दोसरों के सुख दुख से एकदम अंजान, घार उनका था, वे स्वामी थे, मम्मी पत्नी कम, नौकर जानी जिसे तनख्वा न देनी पड़ती हो, मेज समारने से लेकर सेज समारने तक का हर काम, खुशी-खुशी करना उनका फर्ष था, पती के जूते तक उन्हें उतारने होते थे, साफ करने होते थे, जबकि वे खुद, पैर की जूती से ज़्यादा कुछ नहीं थी, यह ज जार दिया, शेश शमय घर के कोने में पड़ी रहने को अभिशप्त, M.A.P.S.D., मेरी मा कैसे और क्यों, यह सब सहन कर गई, सोचकर आश्चर होता है, पर सहने की भी एक सीमा होती है, उस सीमा के पार हो जाने के बाद, छण भर भी उस घर में सांस ना ले सकी, अपनी दोनो बेटियों को गोद में उठा कर सीधे नानी के घर आ गई, कुल आठ साल के वेवाहिक जीवन का पटाप छेप हो गया, उस समय दीदी पांस साल की और मैं महज दो साल की थी, इसलिए मेरे मन में ना पिता की और ना पिता के घर की कोई स्मृती बाकी है, भाई के घर में पितिशा निभाव होना कठिन था, मम्मी इस बात को जानती थी, इसलिए सुविधा और साइनोग जुडते ही उन्होंने अपना स्थानांत्रन भोपाल करवा लिया, आते समय नानी को भी साथ लेती आई, ताकि उनके भरोसे लड़कियों को छोड़कर निश्चिंतता से न नहीं तो मम्मी ने तो बच्चों के सामने वह अध्याय कभी खोला ही नहीं, ना कभी पिता के निंदा के, ना उन्हें याद किया, नानी ही जब तब उन्हें कोसने लगती, तो वह ठके स्वर में कहती, अब रहने दो, अम्मा, तुम अपनी जुआन क्यों गंदी करती हो? सोन चिरया की, जिन गानी मिट्टी कर दी, बाप के रहते बेठियां अनात हो गई, नानी का जब मूट खराब होता, तो उन रिष्टेदारों की भी शामत आ जाती, जिन्होंने या संबंध सुझाया था, मरोंने हावा तक नहीं लगने दी, कि लड़के का चलन ठीक नहीं ह पता नहीं किस जन्म की दुश्मनी निकाली थी, इश्वर करे उनकी बेटियों को भी ऐसा ही नरक नसीब हो, नानी किसी तरह चुपना होती, तो मम्मी मुझे खीच कर दूसरे कमरे में ले जाती, और कहानी सुनाने लगती, मैं बड़ी बड़ी आँखों से मम्मी को देखत दूसरी ही कहानी बुनने लगती, उस कहानी में ना राजारानी होते ना परिया होती, उन कहानियों में अंजान आदमी राक्षस या दैति की शकल में होता, और मेरी नाजुक सी गुडिया सी मा, चुप चाप उसके अत्याचार बरदाश कर रही होती, पच्पन में पिता की कलपना मैंने हमीशा दैति के रूप में ही की, पर जब कुछ बड़ी हुई, तो उन्हें मानवा कार देने की कोशिश की, पर कलपना में कोई चित्र भी नहीं उभरता था, जैसे जैसे समझाती गई, कुछ वाक के मन पर अंकित होते गए, निमी बिलकुल अपने पिता पर गई है, नाक नक्ष, रंग रूप, कद काठी बिलकुल वही है, फिर नानी उस चित्र में रंग भर देती, अरे सुभाव भी बिलकुल वैसा ही है, एक नंबर की जिद्धी नक्चड़ी है, सुमी एकदम गउ है, बिलकुल अपनी मा जैसे, यह मरी तो हू बहू बाप का न हमूना है, मतलब पिता उंचे, कद्धा वर सामले, तीखे नैन नक्ष वाले जिद्धी इनसान थे, जबकि मम्मी नाजुक से, कोरी सी, सौम में प्रवृत्ती वाली महिला थी, लोग कहते हैं, इश्वर जान बूच कर ऐसे जोड़ी बनाता है, ताकि संतुलन बना रहे, द पिरिन लोगों की निभी क्यों नहीं, क्या गडबड हो गई, कभी कभी दीदी से मनुहार करती, दीदी बताओ ना, अपने पिता कैसे थे, तुम तो उस समय काफी बड़ी थी ना, दीदी अपने स्वभाव के विपरीत मुझे एकदम जड़क देती, मेरा दिवाक मत चाट मुझे कुछ भी याद नहीं है, ना ही मैं इसकी कोई जरूरत महसूस करती हूँ, फिर धीरे से कहती, दूसरी बेटी पैदा करने के अपराद में, उन्होंने मम्मी को जो अमानुशिक यातना ही दी है, मुझे सिर्फ वही याद है, दूसरी बेटी? मतलब मैं? हाँ, तुम और प्लीज, अब इस प्रसंग को यहीं समाप्त करो, दीदी दोनों हाथों से सिर्फ पकड़ कर कहती, कि वह एक बुरा सपना था, जिसे वे भूलना चाहती है, दोनों हाथों में सिर्फ थामे, दीदी मुझे बिलकुल मम्मी की टू कॉपी लगती, मुझे कभी कभी बहु मैं उन जैसी क्यों नहीं हुई, नाजुक छुई मुई सी, नानी कहती ही, तार सी लंबी हो रही है, दूला कहां से आएगा इसके लिए, लेकिन आश्चर, दूला मेरे लिए ही आया, दीदी अन्ब्याही रह गई, खेर, रिष्टे तो उनके लिए भी बहुत आये, लोग तो पांच कपड़ों में ब्याह कर ले जाने को तयार थे, पर दीदी को विवाग के नाम से ही चिड़ हो गई थे, बचपन के जो दुष्वपन की तरह उसके मन पर अंकित हो गए थे, उनसे वे कभी मुक्त नहीं हो पाई, डॉक्टर होते ही वे आगे की पढ़ाई के और वहीं बस गई, दीदी के जाने के बाद मम्मी एकदम हकेली पड़ गई, कुछ तो नानी की मृत्तियों नहीं उन्हें तोड़ दिया था, दीदी के जाने के बाद तो एकदम ही गुमसम हो गई, दीदी के साथ उनके अंतरंग संबन थे, उस तरह से वे मुझ से कभी शायद मुझ में अपने पती की प्रतिचाया देखती हूँ, या कि मेरे सभाव में ही कुछ खोट रहा हो, पर वे हमीशा मुझ से छिटकती ही रहें, बलकि उनकी अपेक्षा, मैं नानी के अधिक निकट थे, नानी ने कभी सीधे मुँ बात नहीं की, पर उनका प्यार, गा प्रतियों के बाद मम्मी ही नहीं, मैं भी बहुत अकेली पड़ गई थी, जीवन के उस सुनेपन को भरने में अजीत ने बहुत मदद की, यह सच मुझ मेरा सौभाग गे था, कि जिस समय मन सहारे के लिए भटक रहा था, अजीत सामने पड़ गए, नहीं तो मैं किसी के भी कंधे पर सिर रख कर रोने पर आमादा थी, मुझे तो आज भी सैयोग पर गर्व और आश्चर होता है, कि उन दिनों अजीत से मुलाकात हो गए, एक दिन मम्मी से परिचे करवाने के लिए, मैं उन्हें घर ले आई थी, मैं चाय बनाने भीतर आई, तो मम्मी भी मेरे ही है, बात में शायद और कुछ या बहुत कुछ बन जाए, वे पुना बाहर जाकर बैठ गई, और चाय के दौरान उन्होंने बहुत सहज भाव से कहा, अजीत, नमिता ने शायद तुम्हें बताया होगा, कि मैं और उसके पिता वर्षों से अलग हैं, उसके जहन में तो श में वा बहुत छोटी थी, नमिता ने मुझे कुछ नहीं बताया, शायद कभी जिक्र ही नहीं चला, और आप भी मुझे या सब क्यों बता रही हैं, इससे क्या फर्क पड़ता है, फर्क पड़ता है, इस तथ्य को जब तुम जान लोगे, तब तुम्हें उसे समझने में आ जादा समवेदनशील, जादा गुसेल या जादा जिद्धी होते हैं, इसलिए अगर नमिता के स्वभाव में तुम्हें कुछ अस्वभाविक लगे, तो जरा सब्र से काम लेना, उसकी बैक्ग्राउंड समझने की कोशिश करना, मम्मी के इस आग्रह को हम दोनों ही नहीं स समझ पा रहे थे, सब कुछ बड़ा अप्रासांगिक लग रहा था, पर बाद में उसकी साथ हरता समझ में आई, मम्मी जान गई थी कि यह रिस्ता बहुत दूर तक जाएगा, इसलिए भूमी का बांध रही थी, जैसे ही अजीत की ओर से प्रस्ताव आया, उन्होंने फोरन बात नहीं छिपाई, बल्कि उनसे कह दिया, कि मेरी बेटी का या पक्ष कमजोर है, कृपया इसे लेकर कोई ताना करशी ना करें, नहीं तो वह सहन नहीं कर पाएगी, अजीत तो सज्जन है ही, उनके माता पिता भी बड़े गंभीर किस्म के हैं, शादी में मेरे पिता की अनुपस्थिती को उन्होंने नजर अंदास कर दिया, रिष्टेदारों ने काना फुसी की भी होगी तो पता नहीं, मुझ तक कोई बात नहीं पहुची, विदा के समय सभी माएं अपनी बेटियों को सीख देती हैं, मेरी मा ने भी दी, कहा, निमो, अब थोड़ा अपने स कभाव को मोल्ड करो, अपनी जबान पर काबू करना सीखो, मैं तो औरत थी, फिर भी सह नहीं पाई थी, अजीत, लाख सजन है, पर पुरुष है, उसके सब्र की परिक्षा मत लेना, सुभम के जन पर मुझसे भी ज्यादा मम्मी खुश थी, चल, तूने एक बड़ी जीत ली, कैसे, कम से कम बेटी जनने का दोस्त तो तुछ पर नहीं लगेगा, और मैं भी एक तरह से बरी हो गई, नहीं तो कहने को हो जाता, मा की कोख में भी बेटियां ही थी, बेटी भी इतिहास दोहरा रही है, उस समय मैंने जाना कि इस लांचन का घाव, उनके अब चे उसे में आई हुई थी, उनसे मिलने मैं भी मम्मी के पास पहुँच गई थी, फोन मैंने ही उठाया था, हेलो, कौन, सुमी बोल रही है, जी नहीं, मैं निम्मी हूँ, नमिता, मैं तुम्हारा गोविन चाचा बोल रहा हूँ, तुम तो शायद पहचानोगी भी नहीं, सु मैं अपनी मम्मी को फोन देना, मम्मी कॉलेज गई हुई थी, मैंने दीदी को पकड़ा दिया, कोई कोविन चाचा है, दीदी का चहरा एकदम तन गया, बड़ी ही रूखी आवाज में उन्होंने कहा, येस, सुमिता हिय, उस तरफ से क्या बात हुई, पता नहीं, दीदी न तल्ख अंदाज में कहा, मतलब हमारे पिता अभी मौजूद हैं, दिदी ने रिसीवर पटक दिया, मैंने प्रशनार्थक नजरों से दिखा, श्रीमान को कैंसर हो गया है, सिरोसिस ओफ लिवर, इसलिए बीवी की याद आ गई है, क्योंकि बिमारी में सेवा भी चाहिए और पैसा भी, वह जो एक और थी, वह कहां गई, एक होती तो रुपती, यहां तो अनेक थी, डूपते जहाज पर कौन ठहरता है, मम्मी को पड़ेगा, पर एक बात तै है, अगर वे उस आदमी के पास दोबारा गई, तो हम दोनों उनसे कभी कोई संबंध नहीं रखेंगे, लेकिन दोबारा फोन आया तो मम्मी क्या मना कर पाएंगी, यू आर राइट, मम्मी में वो गट्स नहीं है, और वे लोग उनको इमोशनली ब्लैकमिल जरूर करेंगे, एक काम करते हैं, मैं उन्हें साल छे महिने के लिए अपने साथ ले जाती हूं, मामा की भी अभी खबर लेती हूं, यहां का नंबर उन्होंने ही दिया होगा, यहा वहां नया नंबर ले लूँगी, और वह सिर्फ तुम्हारे पास होगा, नहीं तो वे लोग मम्मी को वहां भी चैन से रहने नहीं देंगे, इसके बाद दीदी ने सांस नहीं ली, दौर धूप करके मम्मी का साल भर का वीजा बनवाया, वह तो मम्मी से कह रही थी कि नौक पढ़ गई हूँ, आठवे दिन फोन पर बात होती है, फिर भी दूरी का हैसास नहीं जाता, तीन लोगों की हमारी छोटी सी दुनिया थी, वे दोनों तो अब भी साथ हैं, मैं ही अलग पढ़ गई हूँ, मम्मी से शिकायत करती हूँ तो वो हस देती हैं, पगली, तुम्ह अब हमारी जरूरत क्या है, तुम्हारी तो अब अपनी अलग दुनिया है, तुम्हे तो अब हमारी याद भी नहीं आनी चाहिए, ऐसा भी कहीं होता है, आज सुबह 11.30 के करेब, उनहीं गोविंद चाचा का फिर फोन आया था, इस बार सीधे मेरे पास ही आया था, मम्मी दीदी के पास थी, और दीदी का नया पता और नया नंबर सिर्फ मुझे मालूम था, पिछली बार की तरह इस बार भी नोने मामा से बात की होगे, वहीं से मेरा पता और नंबर लिया होगा, मैं तुम्हारा गोविंद चाचा बोल रहा हूं, पहचान रही हो ना, जी, एक खबर देनी थी, कहिए, तुम्हारे पिता नहीं रहे, चाहती तो दीदी वाला जुमला फिर से उच्छाल देती, पर इक्षा नहीं हुई, इस खबर पर कोई भी प्रतिक्रिया व्यक्त करने का मन नहीं हुआ, निम्मी, सुन रही हो ना, जी, तुम्हारी मम्मी को खबर करन थी, तुम्हारे मामा जी के पास सुमी का नंबर नहीं था, भाबी शायद वहीं हैं, मैं खबर कर दूँगी, हफते छे दिन में धीदी फोन कर ही लेती हैं, तब बता दूँगी, मुझे नंबर दे देती तो, ऐसी भी क्या जल्दी है, दो दिन बाद भी पता लगेगा, त आप तो जानते हैं, बरसों पहले उन दोनों ने एक दूसरे को अपनी जिन्दगी से खारिस कर दिया था, खेर, मैं तो अपना फर्ज अदा करना चाहता था, आगे तुम्हारी मर्जी, वे रिसीवर रखने को ही थे, कि मैंने तपाक से कहा, आपका फर्ज क्या यहीं तक सी मित्था, मतलब जिस ततपरता से आपने अपने भाई की बिमारी और मृत्यू की खबर पहुचाई है, उसी ततपरता से कभी हमारी भी खोच कभर ली होती, आपके खांदान की बेटियां थी हम, कभी पता तो लगाया होता कि हम कैसी हैं, कहां हैं, पढ़लिक रही हैं या मा हमारी बैठी हैं, आप चाचा होते हैं न, फिर कभी तो हमारा खयाल किया होता, सिर्फ खयाल करने से क्या होता है, कोई संपर्क सूत्र तो हो, और फिर जिसके दम से ये सारे रिस्ते थे, जब उसी ने किनारा कर लिया, तो हम तो पराय ही थे, एक्जैक्टली, और अब तो वह महीन सा रिष्ता भी खत्म हो गया, इसलिए गुड बाय, मैंने रिसीवर इतनी जोर से पटका, कि उन्हें पता चल गया होगा कि मेरे मन में कितना आक्रोश है, गुस्से से मेरे आंसों निकल आये थे, जिन्दगी भर तो कभी सुद नहीं ली, कि ये लोग जीती हैं कि म दीदी ने कितनी ग्रेसफुली उन्हें एक ही बार में निप्टा दिया था, मुझ बेवकूफ को अपनी भडास निकालने का यही मौका मिला, मेरे आक्रोश के पीछे से जहांता मेरा उदास, एका की निरा नंद, अभाव ग्रस्त बच्पन, उन्होंने जरूर देख लिया पता नहीं कितनी देर तक मैं अपने को कोस्ती रही, हिलक हिलक कर रोती रही, शाम को रोज की तरह मुझा धोकर मैंने कपड़े बदल लिये थे, फिर भी इन्होंने आते ही मेरी चोरी पकड़ ली, क्या बात है, लगता है दिन भर रोती ही रही हो, मैं एकदम फट पड़ी, तुम CID में भरती क्यों नहीं हो जाते, बेकार दफ्तर की फाइलों में अपनी प्रतिभा जाया कर रहे हो, थैंक्स फॉर दा कॉम्प्लिमेंट मैडम, पर आपका चहरा इतना पार्दर्शी है कि कोई अंधा भी से पढ़ सकता है, मैं तो फिर भी दो आखे रखता हूँ, क कोई गंभीर बात हुई है, क्योंकि तुम दिन भर रोती रही हो, ठीक कहरा हूँ ना, रोने पर पाबंदी है कोई, पाबंदी नहीं है, पर पूछना तो मेरा फर्ज है ना, पती हूँ तुम्हारा, मन हुआ चीक कर कह दू, भार में गया तुम्हारा फर्ज, प्लीज पर मम्मी किसी ख्याद आ गई, जो उन्होंने सगाई पर, शादी पर, अमेरिका जाते हुए दी थी, कहा था, निम्मी, अपनी जवान पर, अपने गुसे पर काबू रखो, ये छोटी-छोटी बाते ही, ग्रिहस्ती में दरार पैदा करती हैं, माना कि अजीत बहुत सज्ज के लिए, थोड़ा जब्त करना सीखो, मम्मी की याद से ही, मेरा गुस्सा ठंडा पड़ गया, और मैंने सूखी हसी हस कर कहा, फर्ज पूरा हो गया, श्रेमान जी, अब थोड़ा चायनाश्ता हो जाए, सौभाग से उसी समय बच्चे भी आया के साथ घूम कर वापस लाट माहौल एकदम खुश गवार हो गया, रात का खाना भी उसी प्रसन्नवाता वरन में हुआ, उस रात टीवी खोलने का मन नहीं हुआ, शगुन को थपकते हुए, मैं बरामदे में आ बैठी, ये भी सामने वाली कुरसी पर बैठ गय, शुभम उनकी गोद में चड़ बैठा, दोनों बच्चे निदियाए हुए थे, सोने में दस मिनट भी नहीं लगे, हम लोग थोड़ी देर इधर उधर की बाते करते रहे, फिर मैंने एका एक कहा, आप शाम को ठीक कह रहे थे, आज एक गंभीर बात हो गई है, क्या, मेरे पिता नहीं रहे, ओ, उन्होंने कहा और चुप हो गए, सायद सोच रहे होंगे कि सांतोना में क्या कहूं, या फिर सांतोना दूं भी की नहीं, बड़ी देर बात बुले, तुम्हारी ममी ने मना किया था, इसलिए आज तक मैंने कभी उनका जिक्र नहीं छेड़ा, लेकिन आज, अगर चाहो तो उनके बारे में बा शकल तक याद नहीं है, कुल जमा दो साल की तो थी मैं, जब ममी ने घर छोड़ा था, उसके बात कभी देखा नहीं, ना बस सुना ही सुना, और जो कुछ सुना, उससे आहत ही हुई, फिर भी पिता तो पिता होते हैं, अन जाने, अन चाहे, उनसे एक तार जोड़ा रहता ह नहीं तो तुम रोती क्यों, आप गलत समझ रहे हैं, मैं पिता के लिए नहीं रोई थी, मैं तो अपने लिए रोई थी, मैं उस प्यार दुलार, सुकून और सुरक्षा के लिए रोई थी, जो हर बच्चे का जायज हक होता है, पर वह मुझे नहीं मिला, एक गरीब का पाया होता है, हम तो पिता के रहते भी अनाथ थे, मामा की विशाल हवेली में भी अकिंचन, असहाय और बदहाल थे, मामा हमें मजबूरी में पाल रहे थे, पर उनके बच्चों को हम फूती आँख नहीं भाते थे, हमें अपमानित करने का एक भी मौका वे लोग नहीं छो मनाही थे, मामी की चौकिननी नजर हमेशा हमें घूरती रहती थे, उनकी जबान तो एकदम जहर बुची थे, वे हमें कभी नहीं भूलने देती थे, कि हम तीनों के तुकडों पर पल रहें, दीडी तो फिर भी समझदार थी, पर मैं अकसर जित पर आ जाती थे, तब वे हा रहने जाती तो तांडव शुरू कर देती, सब को सुना कर कहती, ऐसा सुभाव था, तभी तो ससुराल में नहीं बनी, अब यहां हमारी चाती पर मूं दलने आ गई है, मेरे बच्चों के मूं का कौर छिन गया, यूं तो ममी कॉलेज में नौकरी कर रही थी, मामा को अपने हिस्से का खर्च भी दे रही थी, पर मामी को संतोश नहीं था, उन्हें तो हमारी उपस्तिती ही खटकती थी, नानी एक ही शहर में दूसरा घर लेने की इजाज़त भी नहीं दे रही थी, हार कर ममी ने बड़ी मुश्किल से अपना ट्रांसफर भोपाल करवा लिया, लेकिन अपना खर्च बराबर बेटे से लेती रही, कहती ही, अब आखरी समय में बेटी की कमाई क्यों खाऊं, उनकी इस बात के पीछे रस्मों रिवास थे, या बेटी की मदद की आकांक्षा, कौन जाने, नानी ना होती ही, तो हम लोगों का पता नहीं क्या हाल होता, मैं उन्हें बड़े मनो योग से अपने बचपन की कहानी सुना रही थी, एका एक पता नहीं कितनी सारी बाते याद आ गई थी, अपना अकेला पन, मम्मी के आसु, पडोसियों की ताना कशी, सहेलियों की कानफुसी, रिस्तेदारों का उपहास, या भी याद आया कि भोपाल आने के बाद, मम्मी ने जब अपने सुहाग चिन्न उतार दिये थे, तो हम लोग कितना सहम गए थे, उनका रूप देखकर, नानी तो एकदम बिदग गई थी, मम्मी ने शांत भाव से कहा था, अम्मा, लोग तरह तरह के सवाल पूछते हैं, किस किस को अपना इतिहास सु भाग्य की नहीं, दुरभाग्य की ही प्रतीक हैं, करवा चौथ या तीच पर भी मम्मी ब्रत नहीं रखती थी, नानी को उन्होंने समझा दिया था, अम्मा, मैं तो एक जनम में ही भरपाई हूं, जन्म जन्मांतर के लिए ऐसे पती की काम न तो मैं बिलकुल ही नहीं कर सक बे तर्तीब सी सारी बातें जैसे जैसे यादा रही थी, मैं सुना रही थी, वर्षूं से मन में संचित गुबार लावे की तरह बह निकला था, बिलकुल रीत जाने के बाद मैं निस्पन सी कब तक बैठी रही मुझे पता नहीं, कब उन्होंने सुभम को सुलाया, कब ड्रूम में पहुची तो देखा, एक बाह पर सुभम और एक बाह पर शगुन को लिए वे सो रहे थे, दोनों बच्चों ने अपनी बाहें पापा के गले में डाली होई हैं, नीन में भी दोनों बच्चे एकदम संतुष्ट और आश्वस्त लग रहे थे, मैं निर्मेश उ एक भठी सी सुलगने को हुई, पर मैंने जब्त कर लिया, मुझे अपने आप पर शरम आने लगी, छी, कोई अपने बच्चों से भी जलता है कभी, सो गए क्या, मैंने हॉले से पुकारा, वे आँख खोल कर मुस्कराए, मैं तो नहीं सोया, पर मेरे ये दोनों हाथ सो गए हैं, जरा मदद करूगी, मैंने बच्चों को अलग करना चाहा, तो उन्होंने पापा को और कसकर पकड़ लिया, नीद में भी वे अपनी पकड़ धिली नहीं करना चाहते थे, मैंने अजीत के दोनों हाथ बच्चों के सिर पर रख कर कहा, आज मुझे, एक बचन दोगे प् पर उसकी सजा, तो मेरे बच्चों को मत देना, अगर बरदास से बाहर हो जाए, तो मुझे छोड़ देना, पर इन बच्चों पर अपना हाथ हमीशा बनाए रखना, प्रॉमिस, प्रॉमिस, उन्होंने कहा, और मुझे भी अपनी बाहों में भर लिया, आशा है कि आपको यह कहानी बहुत ही पसंद आई होगी, अगर पसंद आई है, तो प्लीज एक लाइक करें, इससे मुझे बहुत ही ज़्यादा पोत्साहन मिलता है, अपनों के साथ शेयर करें, और हाँ, अगर आप इसी तरह की मन और अरंज कहान या सनना चाहते हैं, तो इस चैनल से जुड़ना ना भूलें, और चैनल को सब्सक्राइब करें, फिर मिलती हूँ एक नई कहानी या कविता के साथ, तब तक के लिए आप सभी का कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद,